नमस्कार, मैं अविशेग विहारी नियूज से और आज हम अपको बताने जा रहे हैं विहार की अध्यात्मिक राजधानी बोध गया के बारे में विहार, जिस शब्द से विहार निकला, उसका मतलब है वो जगए जहां बौध भिक्षू रहते थे बिहार की नस-नस बुद्धार से जोड़ी हुई है और बुद्धा बोध गया से बोध गया हमारी समझ में बस वो स्थान है जहां बुद्धा ने प्रबोधन संपन किया था इतिहास और धर्म की एगाथा एक या दो कहानियों से बाध्य नहीं है बुद्धा के बाद नागा अरजुन असंग जैसे कई मुनियों ने अपने ज्ञान को किसी भी दाइरे के पार ले जाने का कार्य इसी स्थान से पूर्ण किया फिर तिबबत, नेपाल, चीन के बुद्धी जीवों ने इस मिटी पर धर्म एवं ज्ञान का सौगात विश्व को दिया बुद्धा की कहानी परिपूर्ण है जीवन की वास्तविक्ता, मिथ्या, सत्य, जटिल्ता सबको एक सरल नीव देकर सामने रख दिया गया जैसे आधुनिक दुनिया बुद्धा के चरितर से जितना जुड़ सकती है उतना किसी कल में नहीं हुआ जहां हर तरफ युद्ध है, लाचारी है, दुख है, दरिदृता है वहाँ बुद्धा ने 26 सौ वर्ष पहले ही मानवतवात के सारे सिध्धान्त दुनिया के सामने रख दिये थे आप बोध गया की गलियों में आज भी निरंजना नदी के किनारे अपने पाथ साथियों के साथ सफर पर निकले सिधार्थ को महसूस कर सकते हैं अंतर मन में जटल सवाल जीवन क्या है? छे वर्षों तक तपस्या गरने के पस्चात जब सारे साथी छोड़ कर सारनाथ चले गए तब सिधार्थ अकेले सिनानी गाव पहुचे वहाँ पर उनकी मुलाकात एक कन्या से हुई जिसने उन्हें भोजन कराया आखिरकार सिधार्ते पीपल के पेड़ के नीचे पूर्व दिशा में मुख करके बैट गए और प्रण लिया कि जब तक प्रभुदन तक पहुच नहीं जाते उठेंगे नहीं फिर कई असुरों ने उन्हें वहाँ से उठाने का प्रयत्म किया उनके ध्यांग को भन करने की कोशिश की गई पर वो बुद्धा थे ग्यान की चौकट पर अकेले खड़े जिनके सामने हजारों अश्ट्र शच्ट्र भी सुगंधित फूल बनकर सामने गिर पड़े अंध में उन्हें वो ग्यान प्राप्थ हुआ और वही स्थापित हुआ बोध गया कहानिया कई है सत्य केवले बुद्धा ने अपने ग्यान से विश्व का मार्ग दर्शन किया तो आखिर ऐसा क्या था इस चरित्र में जिसने महान से महान योद्धाओं को अहिमसा सिखाया जिसने जातिवात के बुरे तत्वों के सामने समाच को खुल कर सांस लेना सिखाया आज अंतराश्क्रिय परेटकों में जो आस्था इस जगर को लेकर है वो अध्वितिये है बिहार की आध्यात्मिक राजधानी जिसकी तरफ विश्व आस्था से देखता है कई कारणों से मशूर है सबसे प्रमुक है महाभोधी मंदिर ये कहानी का वही स्थल है जहां बुद्धा को प्रबोधन मिला इस मंदिर के आसपास आपको कई रंग दिखेंगे बहुत भिक्षियों को पूजा करते एक साथ देख भवे इतिहास का एहसास इवा मन को शांती आपको बस यहीं मिल सकता है बुद्धा की विशाल प्रतिमा जो कमल पर विराजमान है वो बस देखते ही बनता है मंदिर, मट, म्यूजियम, इत्यादी सी ये स्थान नवंबर से फरवरी महिने में फब्दा है मौनसुन में हैं जाने से बचें सबसे नजदी की हवाई अड़ा पटना में स्थित है पटना से तीन घंटे दूर गया सड़क द्वारा जाया जा सकता है ट्रेन द्वारा जाने के लिए गया स्टेशन है जिससे बोध गया की दूरी 16 किलोमेटर है आप वहाँ से टैक्सी या आटो गर सकते हैं जो आपको 70 रुपए में बोध गया पहुचा देंगे बिहारी होकर भी अगर आप यहां नहीं गए है तो एक बार जरूर जाईए देखकर आईए बिहार का गौरफ कैसे मुस्कुराता है बुद्धा की कर्म भूमी में और अगर आप बिहार के बाहर रहते हैं तो जानिये कि बिहार और बिहारी दोनों के चरितर का निर्मान यहां से हुआ है एक निश्वार्थ सोच और महाबोधी रिक्ष के छाओं में पनप्ते बिहार के फूल अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और अगर आप यह वीडियो फेस्बूक पर देख रहे हो तो हमारे पेच को लाइक करें और शेयर करें धन्यवाद